मौसम में तेजी से बदलाव हो रहा है और ऐसे में दिन और रात के पाड़े में काफी अंतर देखने को मिल रहा है वहीं अगर बिहार के तापमान की बात करें तो यहां पांस दिनों से दिन के तापमान में स्थीरता देखने को मिल रही है तो वहीं रात के तापमान में लगातार गिरावड देखने को मिल रही है इसकी वज़ा से दिन में बिहार के सभी हिस्सों में तापमान 29-32 डिगरी सेलसियर तक बना हुआ है तो रात का तापमान 14-19 डिगरी तक पहुँच जाता है अगर हम बात करें कि बीते दिन यानि कुड़ुबार को बिहार का कौन सा जिला सबसे ठंधा रहा तो इस लिस्ट में सबसे पहला नाम गया का आता है जहां का अधिक्तम तापमान 31-25 डिगरी और रात का तापमान 14-2 डिगरी दर्ज किया गया है जानकारी के ने बता दे कि मौशनम विभाग के अनुसार बिहार में 10 नवंबर के बाद यानि कि नवंबर के दूसरे सब्ता से तापमान में गिरावट देखने को मिल सकती है मौसम विभाग के दौरा इसकी वजह बंगाल के खारी में सक्रिय चक्रवारती हवाओ को बताया गया है उन्होंने बताया है कि इन हवाओं के प्रभाव और निम्न हवाओं के दवाओ से देश के कहें हिस्सों में हलकी बारिश होने की भी संभावना है जिनमें केरल, आंद्रप्रदेश, करनाटक, तमिलनाडू, महराष्टो और जम्मू काश्मीर सामिल है इन सबी अस्थानों पर मौसम विभाग के कहें नुसार बारिश हो सकती है इसके अलावा मौसम विभाग के द्वारा यह भी बताया गया है कि 6 और 7 नवंबर को देश में दो पश्चिम विचोप सक्डिय होगा जिसकी वज़ा से देश के कुछ हिशों में बरफवारी की भी संभावना जताई गई है बता दे कि जिन स्थानों पर वरफवारी हो सकती है उनमें जमु काश्मीर, हिमाचर प्रदेश और उतराखंट शामिल है फिलार मौसम विभाग के नुसार बिहार में पचुआ और उतर पचुआ का प्रभाव है जिस वज़े से मौसम सुस्क मना हुआ है वह यार से 12 किलो मीटर के प्रभाव से हवाई चल रही है जिस वज़े से धूब का भी प्रभाव निस्क्रिय हो गया है इसके साथ ही अगर हम बिहार के राजधारी पटना के तापमान पर नज़र डालते हैं तो पिछले 24 घंटे में दिन के समय तापमान स्थर रहा लेकिन दो पहर एक बज़े के बाद तापमान में लगातार गिरावर देखने को मिली है बता दे कि पटना में गिरुवार यानी की बीते दिन अधिक्तम तापमान 30.6 डिगरी और रात का तापमान 17.6 डिगरी रहा आट से 11 किलो मीटर प्रति घंटे की रफतार से पचु और उत्तर पक्षिम हवाय चल रही थी जिस वज़ा से मौसम सर्ध हो गई वही अगर आज के तापमान की बात करें तो बिहार में आज दन का तापमान 31 डिगरी रहा तो वही रात का तापमान 19 डिगरी रहने की संभावना है आज के लिए इतना ही धन्यवाद